Everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम देखेंगे जो आपका NTA net का जो फर्स्ट पेपर है, जो सभी के लिए कंपलसरी है, तो उसका सिलेबस देख लेते हैं। और यदि आपको सोशियोलॉजी का सिलेबस देखना है तो वो भी मैंने वीडियो बनाई है, तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, तो वो आप देख लीजिएगा। तो ये देख लेते हैं हम फर्स्ट पेपर का, जो सभी के लिए है। आपने कोई भी सब्जेक्ट हो, फर्स्ट पेपर जो है सबके लिए एक जैसा ही रहता है, ठीक है। तो इसका सिलेबस क्या है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। और अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. और यदि प्रिपरेशन सोशियोलॉजी से कर रहे हैं, NTA net की या पीजीटी की या जेआईसी लेक्चरर की, तो हमारे चैनल से जुड़ के प्रिपरेशन कर सकते हैं। काफ़ी कंटेंट पड़ा हुआ है और मैं वीडियोस वगैरह भी प्रोवाइड कराती रहती हूँ। और telegram channel से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, तो वहाँ भी ज़रूर विजिट करें। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सिलेबस जो है आपका UGC net के द्वारा दिया गया है। ये यूनिट इसमें आपकी हैं टेन, तो सभी को हम देखेंगे। देखिए इस तरीके से ये दिया हुआ है आपका सिलेबस। तो वन बाय वन इनके जो भी कॉन्सेप्ट हैं वो देख लेते हैं किस तरीके से सिलेबस है इसका। तो फर्स्ट जो है आपका यूनिट है जिसमें आपको शिक्षण अभिवृद्धि, टीचिंग एप्टीट्यूड का है ये, जिसमें आपको शिक्षण से संबंधित अवधारणाएं रहेंगी, उद्देश्य रहेंगे, शिक्षण का स्तर रहेगा जो स्मरण शक्ति, समझ और विचारात्मक है, विशेषताएं रहेंगी और मूल अपेक्षाएं रहेंगी। और शिक्षार्थी की विशेषताएं भी हैं जिसमें आपको किशोर, वयस्क शिक्षार्थी की अपेक्षाएं, जिसमें शैक्षणिक, सामाजिक, भावनात्मक और संज्ञानात्मक व्यक्तिगत भिन्नताएं। नेक्स्ट है इसमें शिक्षण प्रभाव तत्व। तो जो शिक्षण के प्रभाव तत्व होते हैं उसमें शिक्षक होता है, सा, सामग्री होती है, शिक्षण सहायक सामग्री और संस्थागत सुविधाएं होती हैं, शैक्षणिक वातावरण होता है, उसके बारे में डिटेल में दिया है गया है। तो इस टॉपिक के थ्रू आप ओवरऑल शिक्षण अधिगम संस्थाओं में शिक्षण की पद्धति के बारे में समझेंगे, अध्यापक केंद्रित बनाम शिक्षार्थी केंद्रित पद्धति के बारे में जानेंगे, ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी पद्धतियां हैं, जैसे ऑनलाइन आपकी स्वयं है, स्वयं प्रभा है, मूक है, इसके बारे में डिटेल में आप पढ़ेंगे। और शिक्षण सहायक सामग्री प्रणाली और पर, जो परंपरागत है, आधुनिक है और आईसीटी से आधारित जो भी हैं वो सभी आप डिटेल में इसमें देखेंगे। मूल्यांकन प्रणाली इसमें है, मूल्यांकन के तत्व और प्रकार। उस शिक्षण जो शिक्षा है उसमें विकल्प आधारित जो क्रेडिट प्रणाली होती है उसका मूल्यांकन और कंप्यूटर आधारित परीक्षा मूल्यांकन पद्धतियों में नवाचार। तो इस तरीके से ये टॉपिक दिए हुए हैं, तो इसे आप डिटेल में सिलेबस के अंदर पढ़ेंगे।
ठीक है, नेक्स्ट आपका टॉपिक जो है इसमें शोध अभिव्यक्ति है। इसमें आपका शोध से रिलेटेड सभी कुछ इंक्लूड है। इसमें आपको शोध अर्थ, प्रकार और विशेषताएं हैं, प्रत्यक्षवाद और उत्तर प्रत्यक्षवाद, शोध के उपागम, शोध पद्धतियाँ, प्रयोगात्मक, विवरणात्मक, ऐतिहासिक, गुणात्मक, मात्रात्मक, शोध के चरण, शोध प्रबंध एक अन्य जो आलेख है उसके आधार पर लेखन है, फॉर्मेट है और संदर्भ की शैली है। शोध में आईसीटी का अनुपयोग, जो उसका शोध में आईसीटी का उपयोग किस तरीके से किया जाता है, तो ये सब कुछ इसके इसी के जो यूनिट आपकी है सेकंड, इसमें आप जानेंगे। शोध नैतिकता, इसकी जो पीडीएफ है आपको telegram channel पर मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी विजिट कर सकते हैं। ठीक है, और थर्ड आपका यूनिट है बोध, जिसमें आपका एक गद्यांश दिया जाएगा, उस गद्यांश से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसका भी प्रैक्टिस वगैरह करिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है फाइव क्वेश्चन इसके आपके गद्यांश से पूछे जाते हैं, जो आप अच्छे से कर सकें। ठीक है, संप्रेषण फोर्थ जो यूनिट है आपकी संप्रेषण है, जिसमें आपको कम्युनिकेशन के बारे में बताया गया है, कम्युनिकेशन किस तरीके से होता है, संप्रेषण जो है उसका अर्थ, प्रकार और अभिलक्षण, इसके प्रभावी संप्रेषण है वाचिक और गैर अवाचिक और अंतः सांस्कृतिक और सामूहिक संप्रेषण, कक्षा संप्रेषण, इस तरीके से इसमें टॉपिक दिए गए हैं। प्रभावी संप्रेषण की बाधाएं हैं, जन, मीडिया एवं समाज। पांचवी यूनिट है गणितीय तर्क और अभिव्यक्ति। तर्क के प्रकार, संख्या श्रेणी, अक्षर श्रृंखला, कूट और संबंध। गणितीय अभिव्यक्ति जिसमें अंश, समय और दूरी, अनुपात, समानुपात, प्रतिशतता, जो प्रतिशतता परसेंटेज वाला है वो, लाभ, हानि, ब्याज और छूट, औसत। तो इससे संबंधित जो गणित में आपके कॉमन जो अन्य जो सिलेबस में आते हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में, तो उस तरीके से इसमें आपको हाँ, गणितीय तर्क और अभिव्यक्ति से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। ठीक है, आगे आपका है युक्ति युक्त तर्क। इसमें आपका युक्ति से संबंधित ढांचे के बोध के बारे में बताया गया, युक्ति के रूप, निरूपण अधि, तर्क वाक्य का ढांचा, अवस्था और आकृति, औपचारिक अनौपचारिक युक्त दोष, भाषा का प्रयोग, शब्दों का लक्ष्यार्थ और वर्ष, विरोध का जो परंपरागत वर्ग है उसके बारे में, युक्ति के प्रकार, निगमनात्मक और आगमनात्मक युक्ति का मूल्यांकन और विशिष्टीकरण, अनुरूपताएं, वेन का जो आरेख है वो तर्क की वैधता सुनिश्चित करने के लिए वेन आरेख का सरल और बहुउपयोग भारतीय तर्कशास्त्र ज्ञान के साधन। प्रमाण है प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द, अर्थपति, अनुपलब्धि, ये है। और अनुमान की संरचना जो है प्रकार है, व्याप्ति है, हेत्वाभास, ठीक है। सातवां यूनिट आपका जो है आंकड़ों की व्याख्या है। आंकड़ों का स्रोत, प्राप्ति और वर्गीकरण, गुणात्मक और मात्रात्मक आंकड़े और चित्रवत वर्णन, जैसे बार चार्ट होता है, हिस्टोग्राम होता है, पाई चार्ट होता है, टेबल चार्ट होता है, रेखा चार्ट होता है और आंकड़ों का मानचित्रण। आंकड़ों की व्याख्या है, आंकड़े और सुशासन, ठीक है। आठवीं इकाई है इसकी जो है सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी की। आईसीटी सामान्यतः संक्षिप्तियाँ और शब्दावलियाँ हैं। इंटरनेट, इंटरनेट, ईमेल, श्रव्य दृश्य कॉन्फ्रेंसिंग की मूलभूत बातें हैं। उच्च शिक्षा में डिजिटल पहल जो आईसीटी और सुशासन, इसमें आठवीं यूनिट में आपको आईसीटी से रिलेटेड सारे टॉपिक कवर करने हैं। आपका नाइन टॉपिक है जो है लो, लोक विकास और पर्यावरण, पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट। इसमें आपका विकास से संबंधित जो भी आ, जो लक्ष्य रखे गए उसके बारे में आपको पढ़ना है। देखिए यहाँ पे टॉपिक दिए हुए हैं, विकास और पर्यावरण, मिलेनियम विकास और संपोषणीय विकास का लक्ष्य, मानव और पर्यावरण संव्यवहार, नरजातीय क्रियाकलाप और पर्यावरण पर उसके प्रभाव, पर्यावरण परक मुद्दे, स्थानीय, क्षेत्रीय और वैश्विक, वायु पर्यावरण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, अविष्ट जैसे ठोस, तरल, बायोमेडिकल, जोखिमपूर्ण, इलेक्ट्रॉनिक, जलवायु परिवर्तन और उसके सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक आयाम है। मानव स्वभाव पर प्रदूषकों का प्रभाव, प्राकृतिक और ऊर्जा के स्रोत, सौर, पवन, मृदा, जल, भूताप, बायोमास, नाभिकीय और वन, प्राकृतिक जोखिम और आपदाएँ, इसमें न्यूनीकरण की युक्तियाँ हैं। पर्यावरण जो अधिनियम है उन्नीस सौ छियासी, जलवायु परिवर्तन संबंधी राष्ट्रीय कार्य योजना, अंतर्राष्ट्रीय समझौते प्रयास, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, रियो सम्मेलन, जैव विविधता सम्मेलन, क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस समझौता, अंतर्राष्ट्रीय सौर संधि, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो टॉपिक दिया हुआ है नाइन, इसमें आपको कवर करना है। क्वेश्चन काफ़ी पुटअप किए जाते हैं, तो इसे आप बहुत अच्छे से तैयार करिएगा। नेक्स्ट टॉपिक जो लास्ट टॉपिक है आपका, उच्च शिक्षण प्रणाली, हायर एजुकेशन। इसमें आपका जो है उच्च अधिगम संस्थाएँ हैं और उसमें प्राचीन भारत में जो शिक्षा रही उसके बारे में आपको पढ़ना है। स्वतंत्रता के बाद भारत में उच्च अधिगम और शोध का उद्भव, भारत में पाश्चात्य जो पारंपरिक और गैर पारंपरिक अधिगम कार्यक्रम है उसके बारे में, व्यावसायिक तकनीकी और कौशल आधारित शिक्षा, मूल्य शिक्षा और पर, पर्यावरण परक जो शिक्षा होती है वो, नीतियाँ, सुशासन, राजनीति और प्रशासन। तो इस तरीके से आपको ये टेन यूनिट भी कवर हो जाती है। तो आपकी पूरी टोटल यूनिट जितनी दी है वो है टेन, जिन्हें आपको कवर करना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये टिप्पणी भी दी गई है कि जो आपके क्वेश्चन है, मॉड्यूल जो बनता है ज़्यादा से ज़्यादा रहता है फाइव क्वेश्चन एक चैप्टर से आपके आते हैं, टू टू अंक के रहते हैं, मतलब दो मार्क्स का एक क्वेश्चन रहता है। तो इस तरीके से आपको बताया गया और विद्यार्थी को बताया गया जो ग्राफ वगैरह होते हैं उससे भी क्वेश्चन पुटअप होते हैं, जैसा कि मैंने अभी इस यहाँ पे आपको दिखाया था, ये जो चैप्टर था आपका। हम्म तो इस तरीके से क्वेश्चन इसमें पुटअप भी होते हैं। तो ये जो चार्ट वाला है आंकड़ों की व्याख्या, तो इस इसमें क्वेश्चन ज़रूर ज़रूर आता है आपका। तो इसे भी आप पाई चार्ट जो है, बार चार्ट है, हिस्टोग्राम है, पाई चार्ट, टेबल चार्ट, रेखा चार्ट, तो इसे भी आप अच्छे से तैयार करिएगा, ठीक है। तो ये सिलेबस है आपका और ये इसका जो पीडीएफ है आपको telegram channel पर मिल जाएगा, तो आप उसे विजिट कर लीजिएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। अब मैं जल्द ही आपको लेके आऊँगी जो आपका सोशियोलॉजी का जो पीजीटी का हम जो चैप्टर है कवर करा रहे थे, बीच में ब्रेक हो गया काफ़ी लेंदी, तो उसके लिए सॉरी। और आपका जो पीजीटी का सिलेबस है उसको भी हमने कवर किया है, तो आप यदि वो देखना चाहते हैं तो वो देख लीजिएगा, और NTA net का देखना है तो वो भी हमने कवर करा रखा है। तो दोनों के सोशियोलॉजी के हैं तो आप वो देख सकते हैं जिसकी भी प्रिपरेशन आप कर रहे हो। और रही बात आप प्रिपरेशन सोशियोलॉजी की कर रहे हैं तो चैनल से जुड़ के प्रिपरेशन कर सकते हैं। और आपका जैसा कि मैंने बोला है कि आप नेक्स्ट जो टॉपिक रहेगा आपका प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर जो पीजीटी का भी रिसेंटली जो हुआ था 2021 में, तो उसको हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watch.